सेक्शन तीन सौ दो I P C में डेथ पेनल्टी और तीन सौ दो I P C में साथ में fifty thousand rupees fine fine.
Police हमें पहले इकतालीस का नोटिस दे ताकि हम इन्वेस्टिगेशन का पार्ट बने, हम अपना पक्ष रखें। पुलिस ने हमें पक्ष रखने का कोई भी मौका नहीं दिया और ना ही किसी प्रकार का हमें पक्ष रखने की हमारी को।
फरीदाबाद अदालत की अतिरिक्त सेशन जज पुरुषोत्तम कुमार की अदालत ने एक दिमागी रूप से दिव्यांग महिला के साथ साथ दुष्कर्म करने के बाद उसके प्राइवेट पार्ट में रॉड डालकर उसकी चुन्नी से गला घोंटकर हत्या करने वाले आरोपी मनोज नेपाली को लेकर करीब दो साल तक चली अदालती कार्यवाही के बाद फांसी की सजा सुनाते हुए डेढ़ लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया है।
मनोज नेपाली केस में आज श्री पुरुषोत्तम कुमार एडिशनल सेशन जज की कोर्ट ने मनोज नेपाली को फांसी की सज़ा सुनाई है। सेक्शन तीन सौ छिहत्तर ए I P C और सेक्शन तीन सौ दो I P C में डेथ पेनल्टी और तीन सौ दो I P C में साथ में fifty thousand rupees fine fine ना पे के in non payment of fine six month की इम्प्रिजनमेंट और सेक्शन तीन सौ सतहत्तर में टेन इयर्स की इम्प्रिजनमेंट और फिफ्टी थाउजेंड फाइन और सेक्शन दो सौ एक I P C में फाइव इयर्स की इम्प्रिजनमेंट और फाइव थाउजेंड रुपीज़ फाइन आज ऑनरेबल कोर्ट ने।
बता दें कि इस मामले में दोनों तरफ के बाईस लोगों के बयान गवाही के तौर पर अदालत में दर्ज किए गए। अदालत ने अपना फैसला सुनाते हुए कहा कि मानसिक दिव्यांग महिला का दुष्कर्म करके हत्या करना जघन्य अपराध है, जिसमें माफी की कोई गुंजाइश नहीं है। दरअसल साल दो हज़ार बाईस के नवंबर महीने में सेक्टर आठ थाना पुलिस ने दुष्कर्म के बाद हत्या किए जाने का मुकदमा दर्ज किया था। पुलिस के मुताबिक सेक्टर आठ थाना क्षेत्र में रहने वाली महिला मानसिक दिव्यांग थी, जो कि अपने पति को बिना बताए घर से निकल गई थी। घर से निकलने के बाद महिला का संपर्क बाटा चौक के पास रहने वाले मनोज नेपाली से हुआ था, जो कि मूल रूप से नेपाल का रहने वाला था और नशे का आदी था। वह छीना झपटी और नशाखोरी करता था। मनोज महिला को दुष्कर्म करने के इरादे से उसको बाटा रेलवे स्टेशन से सेक्टर सात में बने खंडर में ले गया, जहां पर न सिर्फ उसने महिला का दुष्कर्म किया बल्कि उसके प्राइवेट पार्ट में रॉड डालकर चुन्नी से उसका गला घोंटकर उसकी हत्या भी कर दी थी।
ये करीब करीब दो साल पुराना केस था। आठ ग्यारह दो हज़ार बाईस को ये एफ I R lodge हुई थी, जिसमें पीड़िता के साथ ब्रूटली रेप किया गया और अननेचुरल एक्ट किया गया और एक आयरन रॉड उसके प्राइवेट पार्ट में डाली गई और उसके बाद एक परने से प्रोसिक्यूट्रिक्स का गला घोट कर हत्या कर दी गई। तो प्रोसिक्यूशन ने टोटल चौंतीस विटनेसेस एग्जामिन किए और डी एन ए रिपोर्ट प्रोसिक्यूशन के फेवर में आई और हमने, हालांकि केस का कोई आई विटनेस नहीं था, लेकिन हमने सर्कमस्टांशियल एविडेंस के बेस पे और डी एन ए रिपोर्ट के बेस पे अपने केस को अच्छे से प्रूव किया और जिसके बाद आज ऑनरेबल कोर्ट ने बाईस तारीख को पहले इसको गिल्टी होल्ड किया था मनोज नेपाली को और आज इसको सजा सुनाई है।
वहीं इस मामले में आरोपी के वकील का कहना है कि मामले में किसी चश्मदीद गवाह न होने की बात भी अदालत ने सी सी टी वी फुटेज के आधार पर दोषी करार देते हुए फांसी की सजा सुना दी, जो कि गलत है। वह इस फैसले के खिलाफ हाईकोर्ट जाएंगे और इस फैसले को चुनौती देंगे।
जो भी ये फैसला हुआ है, हम इस फैसले के अगेंस्ट हैं, विरुद्ध हैं हम इस फैसले के। ये फैसला हुआ ये ठीक नहीं हुआ, क्योंकि जो आरोपी गिरफ्तार किया गया था, आरोपी का नाम है मनोज नेपाली, उसको पुलिस ने सोनालिका बॉर्डर नेपाल से गिरफ्तार किया गया था। और आरोपी को गिरफ्तार करने का कारण पुलिस ने ये शो किया था एक फुटेज के आधार पर कि आरोपी को लास्ट सीन एविडेंस देखा गया है। लास्ट सीन एविडेंस का मतलब ये था कि आरोपी को एक आ, महिला के साथ जाते देखा देखा गया। महिला के साथ जाके देखना ये इस सजा का प्रावधान नहीं है, सजा नहीं दी जा सकती इससे। देखने को तो ऐसा देखा जाए कि अगर हम किसी व्यक्ति के साथ जा रहे हैं, उस व्यक्ति के आगे कोई मर्डर हो जाता है, कोई दुर्घटना हो जाती है और उसकी फुटेज हमारे साथ आ जाती है तो उस, उसको हमारे साथ कंक्लूड किया जाता है, जो कि गलत है। और जो इम्पोर्टेंट है, ना तो पुलिस ने हमारे साथ इन्वेस्टिगेशन में किसी प्रकार का इकतालीस एक का नोटिस दिया। इकतालीस एक का नोटिस ये कहता है कि पुलिस हमें पहले इकतालीस एक का नोटिस दे ताकि हम इन्वेस्टिगेशन का पार्ट बने, हम अपना पक्ष रखें। पुलिस ने हमें पक्ष रखने का कोई भी मौका नहीं दिया और ना ही किसी प्रकार का हमें पक्ष रखने की हमारी को अनुमति दी गई थी। पुलिस ने हमें डायरेक्ट दिया, लास्ट सीन के आधार पर हमें को पुलिस ने सोनालिका बॉर्डर से उठाया और अरेस्ट कर लिया गया। और हम इस फैसले के विरुद्ध हैं और हम इस फैसले की अपील हाई कोर्ट में जरूर करेंगे और उसको निष्पक्ष आर्गूमेंट, अच्छी आर्गूमेंट करके हम उसको बाइज्जत बरी करा के लेके आएंगे।
फिलहाल फरीदाबाद अतिरिक्त सेशन जज पुरुषोत्तम कुमार की अदालत द्वारा आरोपी को सजा या मौत देते हुए जुर्माना भी लगाया गया है। लेकिन देखने वाली बात यह होगी कि आरोपी के वकील इस फैसले को हाईकोर्ट में कब तक चुनौती देते हैं और हाईकोर्ट द्वारा क्या फैसला सुनाया जाता है। Bureau report, Haryana Vardaan, Faridabad.
देश व प्रदेश की खबरों को सबसे पहले देखने के लिए hariyanavardaaan चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें व शेयर करें।